लोटस हायरवेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चोधरी आज हम बात करेंगे अचानक सुगर बढ़नी के पीछे हो सकते हैं एक कारण बढ़ा सकते हैं डायबेटीज रोगियों की परिशाने तो क्या कारण है क्या है मैं आपको वीडियो शुरू करता ह हूँ और सब डिटेल आपको बताता हूँ शरीर में ब्लट सुगर लेबल पर इस तर बढ़ने के कारण कई समस्याइं देखने को मिल सकती हैं मूह सुखना और अधिक प्यास लगना बार बार पेसाब आना हर समय ठका हुआ महसूस करना नजर कमजोर होना और अचानक बजन बढ़ना जैसी समस्याइं शरीर में सुगर लेवल बढ़ने के कारण देखने को मिलता है लेकिन आमतोर पर हम सब रक्त में गुलकोस बढ़ने की समस्या को डायबेटिस से जोड़ते हैं लेकिन आपको बता दें कि हर बार ब्लट सुगर बढ़ने का कारण हमेशा इसके बीना भी कुछ ऐसे कारक हैं जिनके कारण बेलट सुगर में अचानक इस पाइक देखने को मिल सकती है कि मैं आपको डेटेवल ने बता रहा हूं अचाना शुगर बढ़ने के कारण मीठी चीजों का अधिक से बन करना मीठी चीज़ें खास कर ये चीनी में प्रयोग क्या जाता है बहुत जल्ली पच जाता है और गिल्फोस में परिवर्थि रहुज जाता है यह बिलेड इश्ट्री में बहुत तेजी से गुलुगोज बढ़ाता है कि धूप के कारण जब लोग धूप के संपर्त में आते हैं तो इससे संबन की समस्या होती है इससे शरीर में तनाव बढ़ता है तनाव सरीर में बिलेड सुगर के बढ़ने का कारण बनता है चाय कौफी पीने से अगर आप चाय कौफी का आधिक सेवन करते हैं तो इसमें मौजूद कैफीन कई बिलेड सुगर इसमें मौजूद कैफीन कई बिलट सुगर बढ़ने का कारण बनता है खास कर उन लोगों में जो कैफीन के प्रत सम्मिनन सील होते हैं पर्याप्ते नीद ना लेने से अगर आप रात में नीद नहीं लेते हैं तो इंसुलिन सेंसिविटी प्रवाबित होती है जिससे गिलगोच कुछकाओं तक नहीं पहुँच पाता है और इनर्जी के रूप में प्रियोक नहीं हो पाता है ब्रेकफाष्ट स्किप करने से बहुत से लोग जो सुबह ब्रेकफाष्ट करने के बाद सीधे दोपैर का भोजन करते हैं उनका ब्लेट सुगर लेवल अचानक बढ़ सकता है सरीर में पानी की कमी अगर आप पर्याप्त पानी नहीं पीते हैं तो इससे सरीर डिहाइड्रेट हो जाता है इसके कारण कुछ लोगों में ब्लेट सुगर बढ़ने की समस्या भी देखने को मिल सकते हैं मसूडे की बीमारी अगर आपकी ओर्रल हेल्थ ठीक नहीं तो यह डियापेटीज का कारण बन सकता है यह ब्लेट सुगर में पाईक की जट्टिलता को भी बढ़ाता है तो अगर आप भी अक्सर ब्लेट सूगर में स्भाइक नूटिस करते हैं तो हर बार आपको चिंतित होने की जुरूत नहीं है क्योंकि Diabetes के अलावा भी कैये कारणस हो सकते हैं लेकिन अगर आप सामान से अक्सर ब्लेट अक्सर बढ़ने की समस्टा का सामना करते हैं तो ऐसे में आपको एक बर डॉक्टर से चेक अप जुरू कराना चाहिए क्योंकि कुछ मावलों में यह किसी गंभीर समस्ता का संकेत भी हो सकते हैं यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं धन्वाद